हाई फ्रेंड वेलकम टू बैक माई चैनल तो आज हम बनाने जा रहे हैं पुदेने की चट्नी मैंने एक कटोरी पुदीना ले लिया है यहाँ पर और एक कटोरी धनिया उसमें पांच-शे मिट्शी हरी डाल ली है मैंने चलिए अब मैं इसमें डाल लेती है आप अपनी साथ से देख लेजिएगा मैने इसमें डाल लिया है मैं धनिया भी डाल लेती हूं इसमें धनिया डाल लेती हूं और मैंने 5-6 मिट्ची भी इसमें कट करके डाल लेती धनिया में आप अपनी साथ से डाल लेना आप तो कितना स्पाइस ही चाहिए और काईस अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और सस्क्राइब करना ना भूलें इसी तरह की डास पी और देखना चाहते हैं तो लाइक करें शेयर करें अब मैं नमक डाल लेती हूं इसमें स्वाद अनुसार और अब मैं इसमें थोड़ा जीरा डाल लिए आप मतलब मैं एक चमर डाल लिए हूं मतलब मेरा तो अंदाज है उसी उसाब से आप एक चमर डाल लिना इसकी बहुत अच्छी खुश्बुआती है चट्नी में अब मैं पीस लेती हूं चट्नी को चट्नी पिसकर तयार हो चुकी है दो मिनट में बन जाती है चट्नी गाइस देखिए कितनी बैतरीन बनी है अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करना ना भूलें गाइस थांक यू यह मेरी रेसिपी है पुदेनी की चट्नी को बहुत पसंद थी घर तो मैंने सोचे क्यों आपके साथ शेयर की जाए रेसिपी शायद आपको पसंद आए